नमस्कार दोस्तो पहाड़ी आयरवेदिक में आपका स्वागत है दोस्तो क्या आप जानते हो सापों को पकड़ने वाला आखिर सापों से डरता क्यों नहीं है और सापों को दवडा दवडा कर वह पकड़ता है और उसी साप को आम आदमी देखकर भागता है दुम दबा कर तो दोस्तों ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सापों को पकड़ने वाला इंसान सापों का दवा अपने पास रखता है सापों का जड़ी बूटी अपने पास रखता है इसलिए वह सापों को पकड़ने में हिचिचाता नहीं है, सापों से डरता नहीं है और ठीक इसी तरीके से बिच्छू पकड़ने वाला भी बिच्छू को पकड़ लेता है, बिच्छू से डरता नहीं है और बिच्छू के जहर को उतारने का गुन अपने पास रखता है करने वाला सापों की जहर को खतम करने वाला जड़ी बूटी या तो फिर एलोपाइथिक इंजेक्शन मेरे ख्याल से 200 साल हो चुके होंगे बने हुए लेकिन उससे पहले भी सापों को पकड़ा जाता था और सापों के जहर के असर को खत्म किया जाता था तो दोस्तों ऐसे मे लोग इस तरह के जड़ी बूटी इस्तमाल करते थे यह देखिए दोस्तों दुनिया के जितने भी सहर जहर है सभी को कम करने वाला पौधा है इसका नाम है कसवधी तो हाँ दोस्तों आज मैं आप लोगों सामने कसवधी का पौधा लेकर आया हूं देख लीजिए पहचान हरे हरे हो गए हैं और छोटे छोटे पौधे भी उत्वन हो चुके हैं यह देखिए पैदा हो चुके हैं छोटे पौधे भी दोस्तों कसवधी फली इस तरह से होते हैं देख लीजिए पहचान लीजिए और इसके फूल जो है पीले पीले होते हैं फूल अभी खिला नहीं ह लेकिन कली मैं आपको दिखाता हूँ कुछ कली मुझे दिखाई दे रहीं ये देखिए पीले पीले हैं। दोस्तों कशंदी के दो परजाती होते हैं। फाइदे तो दोनों कशंदी के एक समान है। लेकिन छोटा कसंदी जो होता है उसे अति गुडवन्ता माना जाता है तो जो छोटा कसंदी होता है उसे चक्रमर्द कहते हैं क्योंकि उस पौधे के आकार दो फुट से लेकर धाई फुट ही पाया जाता है और जो बड़ा कसंदी है उसे कसंदी ही कहते हैं वो आट फुट से लेकर 10 फुट तक भी पाया जाता है फलियां दोनों के एक समान ही होते हैं थोड़ा से बड़ा छोटा कभी-कभी मिलता है दोस्तों या कसंदी का पौधा जहर और 20 पे तो काम करता ही है प्लस या और भी विमारियों को ठीक करने छमता रखता है दोस्तों कसंदी नाम किया इस तरह से बहुत सारे बिमारियों में इसका उप्योंग किया जाता है। कस्तूरी जैसा गंद निकलता रहता है दोस्तों इसके पत्तों को काड़ा बना कर नहाने से हर प्रकार के कुष्ट रोग या फिर चर्म रोग तोचा रोग नश्ट होता है दोस्तों या तोचा में होने वाले हर एक प्रकार के तोचा रोग को नश्ट करता है मात्र इसके पत् कफवात को दूर करता है मुत्रल है दोस्तों करने और मिरगी की रोगी को भी इसके जड़को चूरन मिलाकर 3 гру महीने मिर्गी रोग सांत हो जाता है ठीक हो जाता है इतना फाइदे मंद होता है या कसंदी दोस्तों यह कोई मामूली पवधा नहीं है पूरे भारत वर्स में बारिस के मौसम में दिखाई देने लगता है इसके जड़के चूरन के सेवन से दर्द सूजन और बुखार भी उ जो बीज है वह बहुत ही जहरीला माना जाता है इसलिए बीजों के इस्तेमाल बहुत ही समद्दार-भैद के देख रेख में इस्तमाल करना चाहिए दोस्तों जो कसंदी पौधा मैं पाया हूँ और जिस कसंदी के पास खड़ा होकर मैं वीडियो बना रहा हूँ वह भी छोटा कसंदी है जिसे चक्रमर्द कहते हैं और यह भी कूले करकट के उपर ही पैदा हुआ है उत्पन हुआ है तो दोस्तों अगर इसका इस्तमाल आप खुद से करते हैं तो सिर्फ आप बाहरी तोचा रोग में ही इस्तमाल करके आजमा लीजिएगा देख लीजिएगा क्योंकि दोस्तों खाने के लिए इसे बहुत ही अच्छा बैद के देख रेक में ही खाया जाता है तो दोस्तों इस वीडियो में मैं कसंदीग पौधेग पहिचान बताया हूँ और इसके गुर धर्म के बारे में बताया हूँ लेकिन किसी को खाने का अनुमती मैं नहीं दे रहा हूँ हाला कि बाहरी तवर से तोचा के उपर आप लगा सकते हैं किसी तरह कोई हानी प्रभाव नहीं होगा तो चलो दोस्तों आज की महातपूर जानकारी हम यहीं समाप्त करते हैं अगर हमारी जानकारी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्क्राइब कीजिए नमस्कार दोस्तों पहाडी आयरवेदिक